जय हिंद मित्रों, जैसा मैंने लास्ट बार प्लान बनाया था कि हम लोग मेंस आंसर राइटिंग का एक मंच बनाएंगे और हमने बनाया भी, और उसमें सप्ताह में तीन बार मेंस का सवाल मेरे द्वारा आपको दिया जाएगा, जिसका जवाब आप मुझे भेजेंगे। मैं उससे पढ़ूंगा और उसमें से तीन सर्वश्रेष्ठ उत्तर का चयन करूंगा और उन कॉपियों का मूल्यांकन अपने यूट्यूब चैनल पर आपके साथ शेयर करूंगा। और जो बाकी के कॉपी रह जाएंगे, मतलब कि जिन, जिनको, आ, जिनका सर्वश्रेष्ठ नहीं रहा है, उनके बारे में भी थोड़ी बहुत मैं राय दे दूंगा ताकि वो छात्र सुधार कर सकें अपने उत्तर में। पर कभी-कभी आप जो सोचते हैं वैसा होता नहीं है। मेरे, मैंने मेंस के लिए पहला सवाल अपनी वेबसाइट पर तो डाल दिया, पर जैसी मेरी अपेक्षा थी उसके ठीक उलट हुआ और जो आगे जाकर विलंब का कारण भी बन गया। मुझे नहीं पता था कि छात्रों को मेरे इस पहल का इतनी बेसब्री से इंतज़ार था कि उन्होंने मात्र तीन चार दिनों में एक सौ सत्तर कॉपी भेज दिए। मुझे लगा कि भाई दस पंद्रह मिलेंगे तो मैं दो तीन दिन में चेक करके निपटा लूँगा, पर ऐसा हुआ नहीं। मुझे कॉपी का प्रिंट आउट निकालना पड़ा। दिखाता हूँ आपको कितना मोटा है। तो इतना आप लोगों ने मुझे भेजा है, तो काफ़ी लेट हो गया। अब सारी कॉपियों को चेक करते करते मुझे आठ से नौ दिन लग गए और फिर वीडियो अपलोड, एडिट और काफ़ी ये सब करते करते लेट हो गया। तो बताइए ऐसे कीजिएगा तो कैसे क्या करूँ मैं। <laughs> यदि आपके पास कुछ आइडिया है कि इस पहल को कम समय में कैसे निपटाया जाए तो कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। खैर, मैंने सारे कॉपी चेक कर लिए हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं उन छात्रों को बधाई देना चाहता हूं जिन्होंने upsc में सफलता हासिल की। upsc एक सच कहिए तो यज्ञ के जैसा होता है और यज्ञ सफल हो जाए तो उसका आनंद ही अलग होता है। और मैं उन छात्रों के प्रति संवेदना भी प्रकट करना चाहता हूं जो थोड़े से मार्क्स के चलते upsc क्वालिफाई नहीं कर पाए। मैं तो डर से कई छात्रों को पूछा भी नहीं कि उनका हुआ कि नहीं। फिर धीरे-धीरे कुछ दिन बाद उनका मैसेज आना शुरू हुआ, सर मेरा नहीं हुआ। उनमें से कई लोग का अंतिम प्रयास था। तो दुख तो बहुत होता है, पर क्या कर सकते हैं, जिनके साथ गुजरती है वही जानते हैं कि उसकी पीड़ा क्या होती है। पर मैं हमेशा से आपको कहते आया हूँ कि किसी भी काम के अंत हो जाने या उसके अंजाम तक नहीं पहुँचने से जीवन का अंत नहीं हो जाता है। जीवन में बहुत कुछ है करने के लिए जिसमें आप समाज को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सेवा प्रदान कर सकते हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है कि आप तैयारी भी सिविल सर्विसेज की इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप बड़े पैमाने पर लोगों की सेवा कर सकें, न कि महज नौकरी पाने के लिए आप ऐसा कुछ कर रहे हैं। तो पर यह सच भी है कि असफलता कोई अच्छी चीज़ नहीं होती है, दुखी पहुंचाती है, पर असफलता हमेशा कुछ न कुछ हमें सिखा भी देती है, सिखा कर चली भी जाती है। उस सीख का यदि हम अपने निजी जीवन में प्रयोग करें तो हमें बहुत कुछ हासिल हो सकता है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। पर बार बार गलती करते रहेंगे और अतीत को लेकर दुखी होंगे तो आगे चलना मुश्किल हो जाएगा और बार बार हम गिरते रहेंगे। यदि पीछे मुड़कर देखेंगे तो आगे का जो पत्थर है वो मुझे नहीं दिखेगा और हम लोग गिर जाएंगे। ठीक है, तो मुझे लगता है कि सिविल सेवा की यदि कोई सीरियसली तैयारी कर रहा है तो वो खुद एक महान व्यक्तित्व हो जाता है। <laughs> उसको ना तो मेरी सीख की ज़रूरत है और ना ही किसी और की। सिविल सेवा की तैयारी खुद आपको अंदर से मजबूत बना देती है और इतना तो गारंटी है कि एक सिविल सेवा जो तैयारी करने वाला बच्चा है वह भूखा कभी नहीं मरेगा जीवन में। कुछ न कुछ जीवन में ऐसा कर ही लेगा जिससे समाज में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। आप लोग जानते ही होंगे कि हमारे वेदों में ब्राह्मण होता है। यदि आप इतिहास ध्यान से पढ़ रहे हैं तो हमारे वेदों के ब्राह्मण होते हैं और ऋग्वेद के ब्राह्मण एक का एक ब्राह्मण है ऐतरेय ब्राह्मण। तो उसमें राजा हरिश्चंद्र के पुत्र रोहित की कहानी है जिसमें इंद्र देवता ने उन्हें चरैवेति चरैवेति का उपदेश दिया था। यानी जो मनुष्य बैठा रहता है उसका सौभाग्य जो है वो भी रुक जाता है और जो उठ खड़ा होता है तो उसका सौभाग्य भी उसी तरह उठ खड़ा होता है, और जो पड़ा रहता है, लेटा रहता है, उसका सौभाग्य भी सो जाता है, और जो विचरण में लगता है उसका सौभाग्य भी चलने लगता है। तो इसलिए तुम चल, ऐसे इंद्र भगवान ने कहा कि तुम विचरण करते रहो, चरैवेति चरैवेति। इसलिए आप भी चलते रहिए। जैसे कि अभी कल परसों मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया था यह बताते हुए कि इस बार UPSC result में, ऐसे इस बार ही नहीं, दरअसल 2011 के बाद हर बार के UPSC result में नॉन टेक्निकल और टेक्निकल बैकग्राउंड के छात्रों में सफलता और असफलता के अनुपात में आ, इतना अंतर पैदा हो रहा है। उसके लिए हम आर्ट्स बैकग्राउंड वालों को क्या-क्या करना चाहिए जिसमें कम से कम मेंस में हमारा मार्क्स जो है अच्छा आ सके। क्योंकि ऐसा हम देख रहे हैं कि बीटेक, एमएससी करने वाले छात्र इतिहास, भूगोल, समाजशास्त्र लेकर हम आर्ट्स स्टूडेंट से अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं। तो इसका कुछ लोग गलत मीनिंग निकालने लगे थे मेरे वीडियो का कि मैं आर्ट्स स्टूडेंट के छात्रों को कम करके यहाँ कर रहा हूँ, पर ऐसा नहीं है। मेरे कहने का अर्थ मात्र इतना था कि हम कहाँ-कहाँ सुधार कर सकते हैं खुद में, और अगले साल 2022 तक हम स्वयं को कुछ ऐसा तैयार कर लें कि हमारी आंसर राइटिंग भी उनके समकक्ष हो जाए, उसी के लेवल की हो जाए। तो एक सोच लीजिए कि हमारा मिशन होगा 2022 का। जो भी हिंदी माध्यम के छात्र यह वीडियो देख रहे हैं तो मेंस में जो हम लोगों को कमाल करके दिखाना होगा और अपने आप को प्रूव करके दिखाना पड़ेगा। तो कुछ इसलिए मैंने ये प्रयास, ये पहला यूट्यूब में शायद पहला चैनल होगा जिसमें मेंस की आंसर राइटिंग मैं एकदम लाइन टू लाइन चेक करूँगा और आप लोगों को पता लगेगा कि कहाँ कहाँ पर आप गलती कर रहे हैं, कहाँ कहाँ पर कमियाँ हैं। तो शायद मेरे इस प्रयास से हिंदी माध्यम के छात्र जो आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं उन्हें काफ़ी मदद मिलेगी कि हम चूक कहाँ पर रहे हैं, जिससे हर साल हिंदी माध्यम के छात्रों में असफलता की जो खाई है वो चौड़ी होती जा रही है। खैर, अब आपकी कॉपी का विश्लेषण करता हूँ, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। और क्या करूँ, छात्रों की असफलता मन तो विचलित हो ही जाता भाई। ठीक है, चलिए चलते हैं स्क्रीन पर और देखते हैं उन तीन सर्वश्रेष्ठ उत्तरों को जिन्होंने दिया है उनके नाम के साथ, और बताऊंगा कि और आप क्या सुधार कर सकते हैं। मैंने कुछ पॉइंट्स नोट किए हैं यहाँ पर, जिसके बारे में थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ। इतने कॉपी चेक करने के बाद मैंने ये सारे पॉइंट्स बनाए हैं जिन पर छात्रों को काम करना चाहिए, जिससे उनकी आंसर राइटिंग में सुधार हो सके। पहला पॉइंट है प्रश्न को समझने में गलती और उत्तर लिखने में हड़बड़ी। यह बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, क्योंकि मैंने देखा है कि अधिकांश कॉपी, इनफैक्ट जिनका आंसर मुझे सर्वाधिक अच्छा लगा, वे भी प्रश्न को ठीक से समझ नहीं पाए कि प्रश्न की असल मांग क्या है। इसलिए प्रश्न में एग्जैक्टली क्या पूछा जा रहा है और आपसे किस प्रकार की उत्तर की अपेक्षा की जा रही है, यह शुरुआत में ही आपके दिमाग में क्लियर हो जाना चाहिए, जिसके बारे में मैं आगे के वीडियोज़ में चर्चा करूंगा। दूसरा पॉइंट है शब्द की सीमा का ख्याल रखें। आपके उत्तर काफ़ी बड़े थे और वहाँ आपको लिमिटेड स्पेस में लिखना होता है। जब आप जाओगे तो वहाँ आपको लिमिटेड स्पेस मिलेगा। यहाँ पर एक बात आपको और बताना चाहूँगा कि हम हिंदी माध्यम के लोग विशेष रूप से कॉलेज टाइम से ही यूनिवर्सिटी स्टाइल में लिखने की हम लोगों की आदत बन चुकी है। यूनिवर्सिटी स्टाइल से मेरा मतलब है जहाँ जब तक एक दो पन्ने एक्स्ट्रा हम नहीं ले लेते कॉलेज टाइम में, तब तक दूसरे स्टूडेंट्स को जेलस फील कराने में हम कामयाब नहीं होते थे। अरे उसने एक्स्ट्रा पेज लिया ही नहीं, ज़रूर उसकी परीक्षा ख़राब गई होगी। तो यह सब माहौल और आदतों के साथ हम बड़े हुए हैं और उत्तर में एक ही चीज़ को बार बार बदल कर लिखने की हैबिट हमें हो गई है, जो UPSC की मांग 2011 के पहले थी। पहले ये सब 2011 के पहले चलता था, पर अब नहीं है। अब आपको शॉर्ट में लिखने की आदत डालनी पड़ेगी।
हैंडराइटिंग पर भी थोड़ा वर्क कीजिए, लिखने की स्पीड के साथ साथ पढ़ने लायक हैंडराइटिंग कम से कम रहे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि किसी किसी कॉपी को तो मैं पढ़ ही नहीं पाया था, डॉक्टर से भी ख़तरनाक हैंडराइटिंग था उनका। और स्पेलिंग मिस्टेक काफ़ी मिले मुझे, दीर्घ की जो मात्रा होती है, ह्रस्व की मात्रा होती है, ये सब में बहुत गलती की आप लोगों ने, और ये सब परीक्षक को आपके विषय में अच्छा इम्प्रेशन नहीं देती है। क्योंकि देखिए ये मेंस है, इसमें आप लिखते हैं और आपकी जो लिखावट होती है वही आप जाती है, आंसर जो कॉपी चेक करते हैं आपका आपका हैंडराइटिंग ही जाता है। और इस स्पेलिंग मिस्टेक ये सब कीजिएगा, आपका फेस नहीं जाता है ना, तो आपका हैंडराइटिंग जाता है। तो ये वही है जो एकमात्र जिससे वो कल्पना करते हैं कि ये बच्चा कैसा होगा। आप स्पेलिंग मिस्टेक कर दीजिएगा, हैंडराइटिंग ख़राब लिखिएगा, तो फिर समझ जाएगा कि ये बच्चा ठीक नहीं है, ऐसा कॉपी चेक करना ही बेकार है। तो ये ध्यान रखिए। interview वो अलग है, वो आपका व्यक्तित्व देखती है, आपका चेहरा देखेगी, आपका उठना बैठना देखेगी, मगर मेंस में जो है वो आपका लिखावट ही है। ठीक है। कुछ कुछ लोग बहुत सटीक आंसर देने में ज़्यादा विश्वास रख रहे थे, पढ़ के ऐसा लग रहा था कि कोई करंट अफेयर्स की बुकलेट पढ़ रहा हूँ। आंसर का इतना इन्फॉर्मेटिव होना भी ठीक नहीं है। थोड़ा उसमें चुटीलापन लाइए, थोड़ा लेखन कला का प्रदर्शन कीजिए, अपनी राय ज़रूर लिखिए कि आपका इस बारे में क्या सोचना है। ठीक है। इंटरनेट शटडाउन के विषय में सवाल था तो कोई कोई कह रहे थे कि यह अच्छा है, होना चाहिए, और अंत में लिख रहे थे कि सरकार को किसी की स्वतंत्रता हनन करने का अधिकार नहीं है। तो कुछ समझ नहीं आया, अटपटा सा लगा। हाँ, यदि आप इंटरनेट शटडाउन को लेकर सरकार के पक्ष में हैं तो अंतिम तक पक्ष पक्ष में ही रहिए। हम बस इतना कह सकते हैं कि इससे स्वतंत्रता का हनन होता है, पर देश की सुरक्षा सर्वोपरि है, ये नहीं कि दो दो बात लेकर आप चलें। उत्तर में कुछ recent acts, recent developments, Jammu Kashmir में इंटरनेट शटडाउन हुआ, ये सब करंट अफेयर्स वाला जो फैक्ट है ज़रूर जोड़ा कीजिए। परीक्षक को आशा रहती है कि जो सवाल है उसमें आप जम्मू कश्मीर का तो कम से कम जिक्र ज़रूर कीजिएगा, तो आप वही नहीं लिखिएगा तो आप कैसे काम चलेगा। तो चलिए अभी तक तो इतने ही सारे पॉइंट्स हैं दिमाग में। यदि आपके दिमाग में भी कुछ ऐसे सुझाव हैं, प्रश्न हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो पहला उत्तर मुझे जो अच्छा लगा हुआ था सोनम प्रियदर्शनी जी का, उन्होंने साफ-साफ हैंड राइटिंग में लिखा है और जिससे परीक्षक के ऊपर फर्स्ट इम्प्रेशन बहुत अच्छा पड़ता है।
अनुच्छेद आदि का जिक्र करते हुए यह शुरू से अंत तक एक बात पर ही टिकी रही कि इंटरनेट शटडाउन से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता छीनी तो जाती है, पर कभी-कभी राष्ट्र हित के लिए यह ज़रूरी भी हो जाता है और राष्ट्रहित से अधिक कुछ भी नहीं है। मगर आपने भी प्रश्न पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि यदि आपको लगता है कि सरकार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को के अधिकार को ठेस पहुंचा रही है तो क्या वैकल्पिक उपाय अपन अपनाना चाहिए। मगर आपका तो स्टैंड है कि शुरू से ही स्टैंड है कि जो हो रहा है ठीक हो रहा है, और यदि आपको वैकल्पिक सुझाने उपाय सुझाने ही थे तो अपने उत्तर में आप कम से कम एक लाइन लिख देती कि यदि इंटरनेट शटडाउन से एनार्की का वातावरण समाज में फैल रहा है तो सरकार को फला फला चीज़ें करनी चाहिए जिससे वहाँ की जनता एकदम से असहज ना हो जाए। और आप अपने वैकल्पिक उपायों को पढ़िएगा तो आपके स्टैंड में थोड़ा बहुत विरोधाभास मुझे लग रहा है। आपने लिखा है कि इंटरनेट सेवा बंद ना हो, बंद तो होनी ही है असल में। आपने पहले ही उसके बारे में कई बातें लिख लिख दी है आपने और उसे ठीक ठहराया है, तो फिर आप कैसे लिख सकते हैं कि आप इंटरनेट सेवा बंद ना हो, ऐसा आपने लिखा है। फिर आप लिखती हैं कि अगर अशांति बढ़ती है तब सरकारें यह कह यह कर सकती हैं। यह तो मुझे बहुत अच्छा लगा, यह पॉइंट पर्सनली बहुत अच्छा लगा जो आपके उत्तर को औरों से अलग बना रहा है। मगर यह भी सच है कि इसमें एक बेसिक गलती है कि यह है कि वो कुछ कुछ पोर्टल को चालू रखा जाए और कुछ को बंद रखा जाए, तो ये टेक्निकली रूप से संभव नहीं है। तो इसे आप देख लीजिएगा कि आपको उत्तर में परिवर्तन कैसे करना है। तो ऐसा नहीं होता, जब बंद होता है तो ओवरऑल सब शट डाउन हो जाता है, ये नहीं कि कुछ वेबसाइट चल रही है कुछ नहीं चल रही है कुछ, तो ये आप ध्यान रखिएगा, टेक्निकली रूप से आपका आंसर यहाँ पर गलत हो जाता है। अगला कॉपी है शालिनी भट्ट जी का। हैंडराइटिंग आपकी अच्छी है मगर स्कैन आपने <laughs> अच्छा करके नहीं भेजा है, पढ़ने में काफ़ी दिक्कत हुई। एक दो पेज एक्स्ट्रा ही ले लीजिए, थोड़ा गैप गैप करके लीजिए, लिखिए और पढ़ने वालों को भी अच्छा लगेगा। परिभाषा से शुरुआत मत कीजिए जब तक आपको यह नहीं कहा जाए कि इंटरनेट शटडाउन क्या होता है, तो तब तक परिभाषा मत दीजिए। यह थोड़ा बचपना वाला अप्रोच लगता है जो स्कूल या कॉलेज टाइम में हम लोग लिखते थे, या UPSC में ये सब नहीं चलेगा, उस पर ध्यान दीजिए। आपका मजबूत पक्ष है कि आपने कुछ डाटा दिया है, टेलीग्राफ अधिनियम के बारे में लिखा है, ये सब मुझे बहुत अच्छा लगा। ये सब चीज़ों को अंडरलाइन करना सीखिए ताकि परीक्षक की नज़र सीधे उस पर पड़े। आपका स्टैंड बिल्कुल क्लियर है जो अंतिम तक दिखता है। केवल ध्यान रखें कि देवनागरी में जो आप लोग जो आजकल <laughs> अखबारों में भी होता है, दैनिक जागरण भास्कर, बड़ा ख़राब लगता है पढ़ने में, यूजर्स इंग्लिश मतलब देवनागरी में बहुवचन बनाना तो यूजर्स, क्लेम्स, स्कोर्स, इस तरह का बहुवचन बनाकर ना लिखें। ये सब तो इंग्लिश में लिखा जाता है, हिंदी में बहुवचन बनाना है तो यूजरों, इस तरह से लिखिए, ठीक है। बाकी ठीक है आपका उत्तर। अगली बार थोड़ा शब्दों के बीच गैप करके लिखिए, पेज खत्म हो जाएगा तो टेंशन मत लीजिए, दोनों पेज दो पेज में लिख दीजिए, उसको स्कैन कर लीजिए एक ही फाइल में। आजकल बहुत सारे स्कैनिंग ऐप आ रहे हैं, उसको देख लीजिए। अगला उत्तर विक्की शेखर जी का है। आपको बहुत सुधार करने की ज़रूरत है, परिभाषा आप भी मत लिखें जब तक आपको डिफाइन करने नहीं कहा जाएगा, परिभाषा मत लिखें। बहुत सारे स्पेलिंग मिस्टेक है इसमें। आपने जैसे माननीय, जम्मू में, लागू, ये सब स्पेलिंग आपका गलत है, ये बहुत बेसिक स्पेलिंग है। ये सब में सुधार कीजिए, हैंड राइटिंग में सुधारिए, एक दिशा में लिखिए। आप, आपकी हैंड राइटिंग मदिरा पान करके लड़खड़ाते हुए नज़र आ रही है। बाकी आपने अपना विचार रखा है, इसलिए आपका उत्तर मैंने चयन किया, वरना नहीं करता। चलिए आज के लिए इतना ही। यदि आप भी उत्तर लिखना चाहते हैं तो नेक्स्ट सवाल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। वेबसाइट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। वहाँ अपना नाम और डिटेल लिखकर आपको अपना उत्तर फ़ोटो खींचना है, उसमें से फोटो, उसका फ़ोटो खींचिए और उसको अपलोड कर दीजिए। साफ़ सुथरा होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, मुझे भी पढ़ने में अच्छा लगे। और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारा यह प्रयास आपको कैसा लगा और इससे आपको क्या लाभ प्राप्त हो रहा है और भविष्य में क्या लाभ प्राप्त होगा। ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद।